जोहार दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे झारखंड उत्पाद सिपाही से संबंधित एक इंपॉर्टेंट अपडेट पे कि जो बचे हुए दौड़ हैं, फिजिकल है, वो कहां पे आयोजित करी जाएगी और कब आयोजित करी जाएगी। साथ ही साथ जिनका ऑलरेडी फिजिकल हो गया है, दौड़ हो गया है और लगता है कि सिलेक्शन उनका हो जाएगा, उनसे भी संबंधित यहाँ पे हम बात करने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी का एक स्टेटमेंट आया है, इसमें भी बात करेंगे कि उन्होंने बताया कि क्यों इस दौड़ में मृत्यु हुई है अभ्यर्थियों की। साथ ही साथ यहाँ पे jssc की क्या फाइंडिंग्स है, उन्होंने इसमें क्या लिखा है, इस पर भी बात करेंगे। साथ ही साथ फॉरेस्ट एग्जाम पे बात करेंगे, झारखंड सीजीएल के एग्जाम पे भी बात करेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, उत्पाद सिपाही से संबंधित यहाँ पे नोटिस निकाली गई है और जैसा कि आपको मालूम है कि 22 सितंबर से ये फिजिकल हो रहा था, दौड़ हो रहा था और 2 सितंबर तक चला। इसके बाद इस उमस भरी गर्मी में 12 अभ्यर्थियों ने जो है यहाँ पे दम तोड़ दिया, ठीक है। और इसके बाद जो है 3 सितंबर से क्या किया गया, तो इसको रोक दिया गया क्योंकि बहुत हंगामा हो रहा था, है ना, काफी न्यूज ये वायरल हुई, जिसके कारण यहाँ पे सरकार को ये रोकना पड़ा। हालांकि आपको मालूम है कि इलेक्शन का दौर चल रहा है, सरकार भी किसी भी कीमत पे इस दौर को कराना चाहती है, ठीक है। अब देखिए छह केंद्र का यहाँ पे डिसीजन लिया गया है कि इन छह केंद्र में यहाँ पे जो बचे हुए दौड़ है उनका आयोजन किया जाएगा। कब से किया जाएगा, तो 10 सितंबर से किया जाएगा, ठीक है। 10 सितंबर से इनका आयोजन करा जाएगा। और एक जो यहाँ पे चिनाकी जो यहाँ पे जो हवाई चियांकी जो हवाई अड्डा है जो कि आपको पलामू में है, उसमें कोई दौड़ नहीं होगी। आपको मालूम है कि जो मौतें हुई थी काफी ज्यादा इसमें हुई थी, इसलिए इसको कैंसिल कर दिया गया है। और इसकी दौड़ कहाँ पे होगी इस पर भी बात करेंगे। देखिए सबसे पहले ये जो छह केंद्र हमने ऊपर बताया, इसमें जो दौड़ है, जैसे कि आपको मालूम है कि 2 सितंबर तक दौड़ हुआ, तो 3 सितंबर से जो बचा हुआ दौड़ है, ठीक है, तो 3 सितंबर से जिनका दौड़ होना था, अब वो क्या करेंगे कि 3-3 हजार के दर से 10 और 11 सितंबर को जो है यहाँ पे क्या होना था कि 10 और 11 सितंबर से अब यहाँ पे होगा, 10 और 11 सितंबर, ठीक है। तो ये दौड़ होगा जिनका 3 सितंबर को यहाँ पे होना था, ठीक है, 3-3 हजार के दर से। इसके बाद मतलब 6000 कैंडिडेट का हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे अगला जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि अब जो है क्या होगा कि जो बाकी है उसी प्रकार से जो 6 केंद्र है उसमें जो 4 सितंबर को होना था, मतलब 3 सितंबर का हो गया, 3 सितंबर को शिफ्ट करके कर दिया गया 10 और 11, मतलब 2 में डिवीजन कर दिया गया, ठीक है, 2 में ये डिवीजन कर दिया कि 2 डेट्स में अब होगी। उसी प्रकार से 4 सितंबर का जो है उसको भी 2 डेट में डिवाइड कर दिया गया, 3-3 हजार करके 12 और 13 सितंबर, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद जैसा कि हमने बोला कि चियांकी वाला जो हवाई अड्डा है इसका इसमें नहीं होगा, और 3 सितंबर से 9 सितंबर का जिनका चियांकी हवाई अड्डा में फिजिकल होने वाला था उनको अब कैंसिल कर दिया गया है और 19 और 20 सितंबर को ये संपन्न होगी। और इसकी जो डेट है वो आ जाएगी, jssc अपलोड कर देगी, मैं अपने Telegram group में भी डाल दूंगा, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। देखिए आगे यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे समीक्षा क्या हुई है। समीक्षा ये हुई है कि जो मृत्यु हुआ है इसके पीछे कारण क्या है, तो हृदय जो गति है, जो हार्ट की जो गति होती है वो बढ़ गई थी दौड़ने के कारण, ठीक है, ये बताया गया है कारण। मगर यहाँ पे देखिए हेमंत सोरेन जी ने क्या कहा है, इस पे बात कर लेंगे अभी। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी दी गई है jssc की तरफ से, और ये बताया गया है कि यदि मान लीजिए किसी तरह से आप अनफिट हैं, आपकी कोई बीमारी है, इससे संबंधित यहाँ पे बताया गया है कि कोई लंबी बीमारी है, सांस फूलने का बीमार जो है प्रॉब्लम है, तो चिकित्सक से परामर्श करने की बात करी गई है, ठीक है। उसी प्रकार से यदि दौड़ने समय कोई कठिनाई होती है तो वो रुक जाएं और चिकित्सक से परामर्श कर लें। उसके बाद सभी परीक्षण केंद्रों पर प्राप्त मात्रा में ऑक्सीमीटर, रक्तचाप जो मापते मापी जाती है, ठीक है, तो ये सब जो है यहाँ पे मशीन उपलब्ध कराई गई जाएगी, ये बताई गई ये बातें। तो जब मौत हो जाती है उसके बाद यहाँ पे ये चीजें देखी जाती है। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए हेमंत सोरेन जी का क्या स्टेटमेंट आया। हेमंत सोरेन जी ने क्या बोला यहाँ पे, हेमंत सोरेन जी ने बोला है कि कोरोना वैक्सीन से सिपाही दौड़ में बारह लोग मरे। और यहाँ पे यदि आप ध्यान से देखेंगे कि इनका ये स्टेटमेंट है, मतलब केंद्र सरकार को ये दोषी ठहरा रहे हैं और बोल रहे हैं कि ये जो कोरोना वैक्सीन है इसको नहीं लगाना चाहिए था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जो अभी तक फाइंडिंग्स आई हैं, चाहे रिम्स की आई हो या किसी की भी आई हो, तो jssc की तरफ से भी यही बातें बताई गई हैं कि हृदय गति का रुकना ये कारण हो सकता है। हालांकि इसमें अभी भी जांच चल रही है, ये jssc की तरफ से बताया गया। तो इस संबंध संबंध में आपकी क्या राय है, क्या हेमंत सोरेन जी का कहना सही है, आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। साथ ही साथ देखिए जिनका ऑलरेडी दौड़ हो चुका है उत्पाद सिपाही का, वो Paper3 मतलब कि paper one, paper two, paper three, आपको मालूम है कि तीन पेपर की रिटर्न जो है रिटर्न एग्जाम होने वाली है। इसकी प्रीवियस ईयर भी मैंने यूट्यूब में डाली हुई है, आप जरूर जाके जरूर देख लीजिएगा। वो अभी तक की यूट्यूब में सबसे ज़्यादा व्यूज वा, वाली वीडियो है। और सिलेबस वगैरह तो बनाया हुआ है ही, और आपको मालूम है कि Analyze4u app में मैं इसकी टेस्ट सीरीज और नोट्स भी दे रहा हूँ, ठीक है। और जिनको नोट्स व्हाट्सएप पे चाहिए, मतलब व्हाट्सएप पे तो नहीं देता मैं, टेलीग्राम में देता हूँ, तो उनको nine four seven four one zero six two four two इस पर आप मैसेज, व्हाट्सएप मैसेज करके भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन बेटर होगा ऐप से ले लीजिए, ठीक है। और ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब देखिए यहाँ पे जैसा कि आप तारीखों की बात कर रहे थे कि यहाँ पे तारीख क्या है कि बीस तारीख जो है अंतिम होगा एग्जाम, मैं आपको दिखाना चाहूंगा फिर से। देखिए यहाँ पे उन्नीस और बीस सितंबर को संपन्न होगी। अब यहाँ पे इक्कीस बाईस को, जहां तक मुझे याद आ रहा है, यदि गलत होगा तो बताइएगा, इक्कीस बाईस सितंबर को झारखंड सीजीएल का एग्जाम है अलग अलग सेंटर्स में। मान लीजिए जो बंदा पलामू में है, ठीक है, इस प्रकार से कैसे वो दौड़ के जो है यहाँ पे इक्कीस, ऐसे तो वो दौड़ा हुआ रहेगा, फिजिकल वो करेगा तो वो ऐसे ही मौतें हो जा रही है, आप समझ पा रहे हैं कि कितना कठिन ये दौड़ है, ठीक है।
जिसकी मौत हो सकती है। कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जो दौड़ के उनको जो है उनका कंडीशन खराब रहेगा, तबीयत खराब रहेगा ही, मौत तक हो जा रही तो तबीयत खराब तो आम बात है, है ना। वो कैसे किस प्रकार से सीजीएल का एग्जाम देंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, ठीक है। और इसको जरूर सरकार को देखना चाहिए था, क्योंकि समीक्षा जब हुई है, क्योंकि समीक्षा की बात करी गई है तो बच्चे बहुत सारे इसमें छूट जाएंगे और कोई जरूरी नहीं कि उनका सिलेक्शन जो है उत्पाद सिपाही में दौड़ में हो ही जाए, ये तो कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। तो साथ ही साथ यहाँ पे हम झारखंड फॉरेस्ट पे भी बात करेंगे। झारखंड फॉरेस्ट एग्जाम की कई लोग सवाल पूछ रहे थे, तो अभी तक देखिए चेयरमैन का कोई सिलेक्शन हुआ नहीं है, ठीक है। और मुझे लग रहा है ऐसा कि ये डेट बढ़ाई जाएगी। हालांकि jssc का रिकॉर्ड है कि वो समय पे कोशिश करते एग्जाम लेने की, इसलिए अभी बाईस तेईस तेईस चौबीस का के आसपास का सितंबर का टारगेट बना के चलिए, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये एग्जाम एक्सटेंड करेगी। और जब भी कोई ऑफिशियल नोटिस आएगी तो मैं जरूर आपको इन्फॉर्म करूंगा Telegram group में भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.